नमस्कार, स्वागत है आपका MP Tak पर। मैं हूं रवीश पाल सिंह। भारतीय जनता पार्टी में एक बार फिर से शामिल हो गए हैं सिद्धार्थ मलैया। एक एक्शन हुआ था उपचुनाव के बाद जिसमें कार्रवाई की गई थी, लेकिन अब आखिरकार आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा, गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा, तमाम संगठन के भी जो लोग थे मौजूद थे, एक बार फिर से भाजपा में आ गए हैं। एक बार घर वापसी हो गई आपकी फिर से?
औपचारिक रूप से हाँ।
औपचारिक रूप से, मतलब आप जुड़े हुए थे तब भी।
बिल्कुल।
तो अब आगे की क्या तैयारी, क्योंकि ये बहुत क्रूशल साल है मध्य प्रदेश में अगर देखा जाए, विधानसभा चुनाव का ये साल है और उससे ठीक पहले कहीं ना कहीं भाजपा इस बात को लेकर बड़ी आशंकित थी दमोह की सीट को लेकर के। आपको लगता है कि अब ये डर दूर हो गया भाजपा का?
भारतीय जनता पार्टी आशंकित नहीं रहती है, तैयारी करती है। हर साल कोई ना कोई चुनाव होते हैं और उस चुनाव की तैयारियों में लगी रहती है। ये सब तैयारियों का भाग है।
लेकिन एक मन में था कि क्या पता वहां से कौन होगा, पिछले पिछले उपचुनाव में किसी और को उतार दिया, बाहर से आया हुआ कैंडिडेट था, फिर हालांकि हार का वो मुंह देखना पड़ा पार्टी को।
किसके मन में था ये तो मुझे पता नहीं।
वहां पे एक काफी मजबूत सीट मलैया परिवार के लिए मानी जाती है दमोह की सीट। तो
देखिए, परिवार की तो कभी कोई सीट होती नहीं है, सीट तो पार्टी की ही होती है और भारतीय जनता पार्टी पिछले तीन कार्यकाल से वहां पर रही।
तो फिर उपचुनाव में क्या हो गया था सिद्धार्थ भाई? तब भी तो पार्टी की सीट थी। राहुल सिंह चुनाव लड़े थे।
हाँ, तो चुनाव आते हैं जाते हैं, चुनाव कभी जीतते हैं कभी हारते भी हैं।
एक आखिरी सवाल, क्या भाजपा को उम्मीदवार मिल गया है दमोह सीट के लिए?
भाजपा के पास तीन दो सौ तीस सीटों पर हर जगह बहुत सारे उम्मीदवार हैं, उसमें से वो अपना चुनेगी।
आप
मुझे चुनेगी
पार्टी अगर पार्टी अगर बोलती है तो पार्टी अगर बोलती है तो हम तो पार्टी की बात कर रहे
पार्टी अगर बोलेगी तो बहुत खुशी की बात है मेरे लिए।
हैं। बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। ये थे सिद्धार्थ मलैया जो कि भारतीय जनता पार्टी में औपचारिक रूप से एक बार फिर से शामिल हो गए हैं। jayant malaiya के बेटे हैं और आपको बता दें कि दो जब उठापटक हुई थी मार्च 2020 में, उसके बाद कई विधायक ऐसे थे कांग्रेस के जो कांग्रेस छोड़कर भाजपा में आ गए, तो उनमें से एक राहुल सिंह भी थे और राहुल सिंह ने फिर उपचुनाव लड़ा था दमोह सीट से। राहुल सिंह को हार का मुंह देखना पड़ा था और राहुल सिंह ने मतगणना केंद्र से बाहर निकल के मलैया परिवार पर आरोप लगाए थे। उसके बाद पार्टी ने एक्शन लिया था, सिद्धार्थ मलैया को पार्टी से बाहर कर दिया गया था। लेकिन अब 2023 के विधानसभा चुनाव से ठीक पहले सिद्धार्थ मलैया की भाजपा में वापसी आ, कम से कम कई संकेत दे रही है दमोह विधानसभा सीट को लेकर के। लेकिन देखना अब यह है कि जिस तरीके से भाजपा में एक बार फिर से औपचारिक रूप से सिद्धार्थ मलैया की वापसी हुई है, क्या दमोह विधानसभा सीट को लेकर के भारतीय जनता पार्टी सिद्धार्थ मलैया यानी मलैया परिवार पे फिर से भरोसा जताती है या नहीं। कैमरामैन इरशाद खान के साथ MP Tak के लिए भोपाल से मैं रवीश पाल सिंह।